तो भाई साहब फाइनली हम लेके आ गए हैं क्रॉसबीट का ignite सीरीज फाइव वॉच, जिस वॉच का काफी बेसब्री से इंतजार था सभी लोगों को। और इस वॉच का आज हम करने वाले review चेक करने वाले हैं इस वॉच में क्या कुछ नया फीचर मिलता है या वही घिसे पिटे पुराने फीचर मिलते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं, फटाफट ओपन करते हैं बॉक्स को और साथ ही साथ डिस्कस करते हैं सारे फीचर्स। बॉक्स को ओपन करने से पहले मैं आपको बॉक्स का ओवरव्यू दे देता हूं। तो ये वॉच होने वाली हमारी ignite की सीरीज फाइव वॉच, और कुछ लुक अगर आप देखेंगे तो ये आपको रिमाइंड कराता है एप्पल वॉच सीरीज एट की। बट देखते हैं ओपन करके कि, कि ये वाकई में सीरीज को बीट कर पाती है कि नहीं। तो यहाँ से निकाल लिया बॉक्स को, और अगर हम करते हैं ओपन बॉक्स को तो यहाँ पे वही एक कार्ड आपको मिल जाता है वारंटी वाला, और दूसरा कार्ड मिल जाता है आपको कुछ और वाला, तीसरा कुछ और, चौथा कुछ और। तो सभी को रखते हैं हम साइड में, और आप देखेंगे तो यहाँ पे हमारी वॉच देखने को मिल जाती है। तो वॉच को भी रख लेते हैं अभी साइड में, और देखते हैं हमें चार्जिंग की कैप। तो चार्जिंग जो आपको मिलने वाला है वो मिलने वाला है यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग का ऑप्शन। तो चलते हैं फटाफट और डिस्कस करते हैं अपने वॉच के बारे में। तो भाई वॉच को निकाल लिया बाहर और चलते हैं फटाफट निकालते हैं इसके कवर को भी यहाँ से। तो कवर को निकालने की खुशी आप जानते हो कितनी अच्छी होती है। तो ये कवर फंस गया, इसको भी बाहर निकाल लिया है। और अगर आप देखेंगे तो कुछ ना कुछ आपको एप्पल वॉच की प्योरली कॉपी लग रही है, अगर यहाँ से इस स्पीकर को हटा दिया जाए। और अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो ये जो डायल होने वाला है वो मिलने वाला है आपको स्क्वायर डायल, और जो स्क्रीन का साइज है वो है 1.96 इंच, बहुत बड़ा डिस्प्ले दिया गया है। साथ ही के साथ ये बोल रहे हैं कि ये जो डिस्प्ले है आपका Edge To Edge होने वाला है, तो उसका पता करेंगे इसको ऑन करने के बाद। ऑन करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि ये जो बॉडी है वो होने वाली है आपकी मेटल की बॉडी, और यहाँ पे आपको एक क्राउन का बटन मिलता है और यहाँ पे आपको क्विक बटन मिलता है। यहीं पे आपको माइक देखने को मिल जाता है, यहाँ पे आपको स्पीकर देखने को मिल जाता है। और बात करें अगर बैंड की क्वालिटी की, तो बैंड काफी अच्छी क्वालिटी की दी गई है। बैंड पे भी इन्होंने क्रॉस बीट का लोगो मार दिया है। और बैक साइड में आपको सारे सेंसर देखने को मिल जाते हैं जो कि यहाँ पे है। तो भाई वॉच को कर लिया है ऑन, जो ब्राइटनेस एकदम जबरदस्त लग रही है, क्योंकि इसमें जो ब्राइटनेस मिलने वाली है वो मिलने वाली है आपको 500 निट्स की। ये स्क्रीन बहुत ही शानदार होने वाली है, क्योंकि जो स्क्रीन का रिफ्रेश रेट है वो है 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, तो जिसकी वजह से अगर आप डे लाइट में भी देखेंगे तो आपको विजिबिलिटी बहुत तगड़ी मिलने वाली है। और साथ ही के साथ इसमें आपको मिलने वाला है ऑलवेज ऑन का ऑप्शन, तो आप उसको ऑन ऑफ अपने मैनुअली या अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कर सकते हैं। तो, तो भाई साहब ये है क्रॉस बीट की ignite और ये है रियल की एप्पल वॉच एट। तो आपको मैं दिखा देता हूँ डिफरेंस, आप डिफरेंशिएट कर सकते हैं। और अगर आप यहाँ से देखेंगे तो यहाँ से भी ऑलमोस्ट सिमिलर लग रहे हैं। और अगर कंपेयर करेंगे अगर इसकी थिकनेस को, तो थिकनेस भी आपको ऑलमोस्ट सिमिलर देखने को मिल जाती है। इस वॉच में आपको मिलने वाला है थ्री डेज का बैटरी बैकअप, बट अगर आप इसमें ब्लूटूथ कॉलिंग का यूज करेंगे तो शायद वो बैकअप आपका एक या दो दिन कम हो जाएगा। तो आप ये समझ सकते हैं कि आपका ऑलमोस्ट दो दिन से ज़्यादा बैकअप नहीं मिलने वाला है। इसमें जो चार्जिंग का ऑप्शन मिलने वाला है वो आपको मिलने वाला है एक वायरलेस चार्जिंग का ऑप्शन। आपकी ये वॉच होने वाली है I P sixty eight waterproof watch, तो इसका मतलब ये है कि आप इसको रेनी सीजन में या बारिश वगैरह में यूज कर सकते हैं। और बात करें अगर हम इसके बैक पैनल की, तो यहाँ पे आपको ग्लास बैक पैनल मिल जाता है, यहाँ पे मेटल बॉडी मिल जाती है, जो स्क्रीन है आपको थोड़ी सी कर्व्ड स्क्रीन मिल जाती है और जो बिल्ड है वो एकदम सॉलिड देखने को मिलता है। स्ट्रैप भी काफी शानदार मिलती है। आप चलते हैं फटाफट और चेक करते हैं इसके कॉलिंग की फीचर को कि हमारी कॉलिंग की फीचर कैसी होने वाली है। साथ ही के साथ चेक करेंगे कि ये सेंसर किस हद तक एक्यूरेट होने वाले हैं। तो चलते हैं फटाफट और चेक करते हैं। तो वही वॉच को पेयर कर लिया अपने फोन के साथ में और अभी देखते हैं इसके कॉलिंग के फीचर को कि इसमें हमें कॉल की क्वालिटी कैसी रहने वाली है, हमें आवाज कैसी आती है और सामने वाले पार्टी को आवाज कैसी आती है। तो चलते हैं फटाफट और डायल करते हैं यहाँ से। बट मैं आपको एक बार ओवरव्यू जरूर दिखा देता हूँ फिर से। जो वॉच देखने में लग रही है वो बड़ी ही शानदार लग रही है, एक प्रीमियम एप्पल वॉच का मतलब फर्स्ट कॉपी जैसा फील आपको देगा जरूर। तो जैसा कि आप देख सकते हैं और सुन सकते हैं, यहाँ पर मुझे कॉल रिसीव हो रही है। तो चलते हैं फटाफट कॉल को कर लेते हैं पिक। तो यहाँ से मैंने कॉल को पिक कर लिया है, बट आपको एक चीज बता देता हूँ, यहाँ से वॉल्यूम इंक्रीज और डिक्रीज करने का ऑप्शन नहीं मिलता यहाँ पे। आयुष, आपको आवाज कैसी आ रही है? सही आ रही है? चलो ठीक है, थैंक यू. तो कॉल को कर देता हूं डिस्कनेक्ट। तो जैसा कि आपने देखा और साथ ही के साथ सुना, कॉल यहां से हम पिक कर सकते हैं, डिस्कनेक्ट कर सकते हैं, बट सबसे बड़ी प्रॉब्लम, आप यहां से वॉल्यूम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। अगर मुझे वॉल्यूम कंट्रोल करने के लिए अपना फोन निकालना होगा तो फिर मैं इस वॉच से फोन क्यों पिक करूंगा, सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है। तो यहाँ पे एक पॉइंट नेगेटिव ऐड हो जाता है। अब चलते हैं दूसरे पॉइंट की तरफ, चेक करते हैं इसके सेंसर्स को कि इसके सेंसर्स की क्वालिटी कैसे होने वाली है। तो अभी इस वॉच को मैं हाथ में नहीं डालने वाला हूं और चेक करने वाला हूं कि ये बगैर हाथ में डाले हुए इसकी हार्ट बीट बताता है कि नहीं। तो आप देखेंगे पीछे से तो मैंने बैंड को लगा रखा है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये रीड नहीं कर रहा है। तो पप्पू हमारा पास हो गया है। अब पप्पू को ले चलते हैं दूसरे एग्जाम में। यहाँ पे सिक्सटी, सेवेंटी सिक्स चल रहा है, सेवेंटी फाइव चल रहा है, यहाँ पे एटी थ्री आसपास चल रहा है। आप चलते हैं और चेक करते हैं इसके S P O two sensor को। तो, तो जैसा कि आप देख सकते हैं एस पी ओ टू यहाँ मेरा वॉच में आ रहा है नाइन्टी सिक्स के आसपास, यहाँ पे भी नाइन्टी सिक्स। तो एस पी ओ टू तो लगभग लगभग मैच कर गया। तो भाई इसमें जो ये स्पीकर मिलने वाला है वो मिलने वाला है आपको टू वॉट का इनबिल्ट स्पीकर, जिसपे आप म्यूजिक भी सुन सकते हैं। तो अभी करता हूं मैं म्यूजिक को प्ले और आपको दिखाता हूं कि क्वालिटी कैसी होने वाली है। तो जैसा कि आप सुन सकते हैं यहाँ पे म्यूजिक हमने प्ले कर दिया है। तो भाई अभी बात करते हैं इस वॉच के फाइनल के बारे में कि ये वॉच हमें कंसीडर करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए या हमें कोई और ऑप्शन देखना चाहिए। तो मैं आपको सबसे पहले बता देता हूं प्राइस पॉइंट के हिसाब से ये वॉच पड़ने वाली है अंडर फोर थाउजेंड रुपीज। तो फोर थाउजेंड रुपीज के हिसाब से हम इसको देखेंगे कि ये फोर थाउजेंड रुपीज में हमारी वर्थ करने वाली है कि नहीं। बात करें इसके बिल्ट इन डिजाइन की तो बिल्ट इन डिजाइन बहुत तगड़ा होने वाला है। बात करें इसके सेंसर्स की तो सेंसर काफी हद तक सही काम कर रहे हैं। और दूसरी चीज, जो आपको लुक एंड फील मिलने वाला है वो मिलने वाला है आपको एप्पल वॉच सीरीज 8 का, तो वो भी एक कंसीडर कर सकते हैं। बट स्पीकर जो जब हम इसमें बात करते हैं तो उसके स्पीकर को वॉल्यूम को आपको फोन से कंट्रोल करना होगा, क्योंकि यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं मिलता है, तो उसकी वजह से थोड़ा सा मैं डिसअपॉइंट हूँ। अगर आप ओवरऑल देखेंगे तो इस वॉच को मैं रिकमेंड करता हूँ, क्योंकि दो चीजें एक इसने बहुत सही दी हैं, वो जो कि है बिल्ट इन डिजाइन, साथ ही के साथ जो कॉलिंग की फीचर है वो भी शानदार है। ईएनसी अभी तक किसी और वॉचेस में नहीं आया है, तो ईएनसी आपके लिए काफी अच्छा हो सकता है। साथ ही के साथ एक चीज और अच्छी हो सकती है, वो है हमारा सब्सक्राइब का बटन। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना और शेयर करना मत भूलिए। इस वीडियो करते हैं यहाँ पे एंड, और मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।